सीएम हेमंत विस्वा का एनार्सी पर बड़ा बयान एनार्सी की लिस्ट में नहीं होने पर धक्का मार कर भगा देंगे असम में की गई 14 लाख लोगों की पुष्टी लाखे एनार्सी होगा जिसका नाम एनार्सी में नहीं आएगा उनको हम लोग बांगलाडेश तक ठक्का मार मार के हमको भगाना परेगा यही हमारा नीती होगा पहले सब लोगों को एनार्सी बनने का समय सब लोगों को अपना पक्स राखने का सुभीधा मिलेगा कानूनन पूरा कर जतना भी प्रोसेस करना है सब प्रोसेस किया जाएगा अंत में अगर आप अपने आपको प्रूफ नहीं कर सकते हो कि मैं भारत का नागरी गूँ तब आपको कानून का रास्ता से हम धक्का मार मार के बंगलाडे प्रोसेस भेज दोगा असाम में कितना सफल प्रोसेस कंप्लीट हो शुका है सोधा लाख लोगों को हमने आइडेंटिफाई किया हो अभी हम सुप्रीम कोर्ट से और रिक्वेस किया हो कि हमको और एक बार करने दिजी सिमान में हमको और 20% सेंपल से करने दिजी पहला सरन मे हमने सोधा लाख लोगों को आइडेंटिफाई किया जो प्रठम दिश्ती में भारतिय नागरिक नहीं है अगर सुप्रीम कोर्ट से हमें दूसरा रिवीजन का अनुमति मिल जाते है तब वो संखा और बाहेगा अभी तक जो संखा हुआ है पहला सरन का एनर्सी से ये हमके बोड़ा लगें देखs उसका पहले आपका नाम कहा था अगर आप भारत का नागरिक है आपका 5 सली साल है 2021 में आपका नाम जार्खन में है। 2021 में आपका नाम जार्खन में है। इसका पहले नाम कहा थे। वो ही पुरा खेल है। हम लोग 2001 से भोटर लीस का जास करोंगा बाई ये बंदा का यहां नाम नहीं था से में नाम है से में नहीं था सोधा में है सोधा में नहीं था 21 में है पहले आप कहा था अगर वो पता देते है कि पहले मेरा नाम बिहार में था पहले मेरा नाम बेंगॉल में था पहले मेरा ना साम में था मेरा नाम डेली में था तब ठीक है कोई आपती नहीं लेकिन अगर डिखा नहीं सकता है कि पहले हमारा नाम कहां है तब तो प्रथम दिश्टी में आपका उपर संदेज आएगा ही जाएगा फिर आपको ट्राइगुनेल का सामने प्रूफ करना है कि भाई आप चा कि पाज नहीं होते हैं और जैसे जो भी नया लोग भोटार लिस्ट में आया है हाली ओही लोगों को जांट किया जाएगा जो लिखान का अदिव अच़् भास हीये मूल बास हीये उनको जाज भी नही Jewish लिए उनका नाम तो लिस में अल्रेडी पिता माता का दिन से है तो उनको जाज नहीं होता है किसका जाज होता है जिसका नाम पहला बार उठरा साल में भी जिसका नाम पहला बार आता है उनका जाज नहीं होता है किसले उनका पिता माता का नाम होगा लेकिन जो परिबार का नाम पहला बार आया है, जैसे आप पाकोर में जाए, बहुत सारा परिबार का नाम पहला बार भोटार लिस्ट में आते हैं, जो बैक्टी का नाम पहला बार भोटार लिस्ट में आते हैं, और उनका उमर उथार नहीं है, उनका उमर 30 साल है, 30 साल है, 70 स साले उनको पूछा जाता है कि आप कृपा करके बताइए कि आप पहले कहा थे तो यह परी साइंटिफिक प्रोसेश है और आप एपना मुझ को बताइए मैंने ओडिन पाकूर में गिया था पहले उहां में हिंडू विधायग होते थे अभी हिंडू लोग कॉंटेस भी करने क हो गिया यह तो कोई तो बताना परेगा ना तो यह हाई कोट जे में सरकार को पूछ रहा है जे में सरकार उत्तर नहीं दे रहा है इसका कारण सबसे ज़्यादा सटी किसका हो रहा है आज पूरा जार्खान में 2021 का अगर समिक्सा निकालेगा जंगनना अदिबासी का संखा और कम होगा तो इसलिए जे में को घुसपेठियू का समय सासे भागना नहीं सहिए आप घुसपेठियू का भोटो का लालस में अगर आप राजनिटी करेगा जार्खान का अदिबासी और मुल बासियू का कभी भी अक्सा नहीं होगा हम लोग माईनोरोटी बनते जाओंग कर दो कर दो